हेलो दोस्तों, ms mathematics में आप सभी का स्वागत है। देखिए आपके सामने ये एक क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। From a cuboid of dimension of eight into six into six units, small cubes of dimension is zero point five into zero point five into zero point five unit are cut. How many small cubes can be cut from the big cuboid. इसमें लॉजिक है, वॉल्यूम यूज़ करना हमें सीधी सीधी बात है, क्योंकि क्यूबाइड का डायमेंशन ये और फिर स्मॉल क्यूब्स बना रहे ये है, लेकिन उसी क्यूबाइड से ही ये स्मॉल क्यूब्स यूनिट्स बनाया जा रहा है। तो इसकी संख्या भले ही ज़्यादा होगा, लेकिन ये जितनी भी संख्या होगा एन संख्या होगा, और एन संख्या गुने एक, एक जो है छोटे क्यूब का वॉल्यूम को अगर हम लोग क्या करते हैं मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या हो जाता है, ये जो है बड़े वाले क्यूब के वॉल्यूम के बराबर हो जाएगा। ठीक है, बस ये कॉन्सेप्ट यूज करेंगे और ये क्वेश्चन बन जाएगा। तो eight into six into six is equal to हो जाएगा एन इंटू जीरो पॉइंट पाँच को एक बटा दो लिख सकते हैं, एक बटा दो गुने एक बटा दो, ये दो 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 इधर आ जाएगा तो आठ गुने छः गुने छः गुने दो गुने दो गुने दो हो जाएगा इज इक्वल टू एन, और ये एन का मान निकल जाएगा। तो ये हो जाएगा आठ छः अड़तालीस, तो अड़तालीस गुने का छः लिख देते हैं, इधर हो जाएगा फिर दो दूना चार दूना आठ। ठीक है, तो आठ छः अड़तालीस ये भी हो गया, तो अड़तालीस गुने अड़तालीस कर देते हैं। तो अब अड़तालीस गुने अड़तालीस के स्क्वायर निकालना है, यानी आठ अठैया चौंसठ हो गया, आठ चौका बत्तीस दूना चौंसठ, चौंसठ और छः सत्तर, आठ चार चौका सोलह, सोलह और सात कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा, यानी तेईस सौ चार आंसर आ जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आशा करते हैं आपको समझ में आई होगी। धन्यवाद।